हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? तो दोस्तों आज की जो वैकेंसी है ये है टाटा स्टील में। टाटा स्टील में वैकेंसी बहुत कम आती है। जैसे कि आपको पता ही है टाटा पावर में बहुत आ जाती है, TATA Group है दोस्तों, टाटा कम्युनिकेशन है, टाटा टेक्नोलॉजीज़ है, बहुत सब में वैकेंसी आ जाती है, बट टाटा स्टील में बहुत कम वैकेंसी आती है। ये वैकेंसी बहुत ही अच्छी है दोस्तों। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको 2021 पास आउट वाले हैं या 17 वाले पास आउट हैं। इसमें जो इन्होंने वैकेंसी निकाली है वो इंजीनियरिंग ट्रेनी की निकाली है। अब वो कौन सी इंजीनियरिंग ट्रेनी है वो वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगा। इसमें फ्रेशर अच्छी तरह प्रेफर्ड है, बस आपका एज रिलैक्सेशन उन्होंने दिया है कि 94 के बाद के आप बॉर्न होने चाहिए और ऑल इंडिया एलिजिबल है, कोई भी इसके लिए फ़ीस नहीं है। और जहां आपसे फ़ीस की डिमांड हो, टाटा हो गया, कोई भी बड़ी ग्रुप, तो एल एन टी हो गया, तो आपको कभी वो जॉब नहीं देने वाला है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक ही चीज़ बोलूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा शेयर हमारे लिए बहुत मोटिवेट का कारण बनता है। तो दोस्तों वीडियो का एंड तक देखिएगा, आपको पूरा का पूरा मेल में बताऊंगा कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है, कहाँ कहाँ आपको पॉइंट आएंगे जी जिससे आप बच सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है ये है जूनियर इंजीनियर ट्रेनी के लिए। इसमें कौन-कौन एलिजिबल है जूनियर इंजीनियर वाला? जैसे कि आपने थंबनेल पे मैं देख ही लिया होगा कि आज ये डिप्लोमा वालों के लिए, मैंने थंबनेल पे बोला था कि डिप्लोमा प्रेफर्ड। दोस्तों इसमें सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, आप डिप्लोमा में तीनों में सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल आपने डिप्लोमा तीनों से किया हो, मतलब तीनों में से किसी से भी किया हो, आप इसमें एलिजिबल है। आपके क्या होने चाहिए दोस्तों, 70% मार्क्स होने चाहिए ऑल सेमेस्टर में, ऑल सेमेस्टर को मिला के डिप्लोमा 60% मार्क और 60% मार्क होने चाहिए टेंथ में। अगर आपने ट्वेल्थ की है, ट्वेल्थ के बाद आए हैं तब भी आप इसमें एलिजिबल है। दोस्तों एज रिलैक्सेशन इसमें क्या है, एज का भी आपको क्राइटेरिया आप दिखेगा। Age for general candidate should have been born December one nineteen ninety four to, बस आपका क्या है एज का, और 1994 से 2004 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। एस सी एस टी वालों के लिए 1993 से 2004, मतलब उन्हें एक साल का रिलैक्सेशन मिला है। आपका एक्सपीरियंस 4 साल हो 5 साल हो, doesn't matter. Minimum physical standard इन्होंने मांगा है। अगर आप गर्ल्स हैं तो आपकी हाइट जो है 142 होनी चाहिए और अगर बॉय है तो 153 होनी चाहिए। वेट जो है दोस्तों मिनिमम 45 केजी, अगर गर्ल है 40 केजी। एक्सपेंशन ऑफ चेस्ट ये फाइव, फाइव सेंटीमीटर है। और दोस्तों आज के टाइम में जैसे आपको पता ही है, आपकी तबीयत वगैरह का ख्याल रखा जाता है और इसमें मेडिकल भी होगा जाने से पहले, और जॉब बहुत अच्छी होने वाली है। जो ट्रेनिंग जो होने वाली है वो 12 महीने की ट्रेनिंग होने वाली है, मतलब एक साल की ट्रेनिंग होने वाली है। ट्रेनिंग के टाइम पे आपको स्टाइफंड भी दिया जाएगा। स्टाइफंड कितना हो सकता है वो जो अब एज पर गवर्नमेंट रूल या फिर एज पर टाटा के हिसाब से आपको दिया जाएगा। इन्होंने यहाँ मेंशन नहीं किया है।
सिलेक्शन प्रोसेस क्या है? सिलेक्शन प्रोसेस रिटन टेस्ट होगा इसमें। रिटन टेस्ट का कोई भी पैसा नहीं लगेगा। और रिटन टेस्ट क्या हो, सिलेबस ऑफ डिप्लोमा जो अभी आपका डिप्लोमा से हुआ है, जीके एंड इंग्लिश आएगा। On successful completion of training the selected should the selected candidate will be placed at appropriate level and will be placed at any location of Tata Steel. दोस्तों टाटा स्टील में आप कहीं भी प्लेस्ड हो सकते हैं ऑल इंडिया में, अगर जैसे ही आपका ट्रेनिंग का पीरियड ऑन ऑफ हो जाएगा। और आपको मैं बताता हूँ कि आपकी जो सैलरी भी होने वाली है दोस्तों वो minimum forty thousand rupees after training होने वाली है। मतलब चालीस हज़ार रुपये आफ्टर ट्रेनिंग, तीस पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये आपको मिलने वाले हैं। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। गवर्नमेंट की तरह नहीं, गवर्नमेंट नहीं है बट गवर्नमेंट से कम भी नहीं है। लाइफ सेट होने वाली है। How to apply, eligible are interested candidate required to print the mail application. और इन दोनों भाइयों को मेल करना है, अश्वनी और शेखर डॉट सिंह को। मेल कैसे करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप ध्यान से देखिएगा जरूर। देखो उसके बाद अगर आप मेल नहीं कर रहे तो इस पे आपको सब, और जो अपनी एप्लीकेशन की कॉपी भेजनी है वो तेईस बारह से पहले भेजनी है। मतलब तेईस बारह मतलब आपको तेईस दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। आपसे इसके अगेंस्ट में कोई भी पैसे की डिमांड करे तो कभी भी आपको देना नहीं है, क्योंकि जो आपसे पैसे लेगा वो कभी भी आपको जॉब नहीं देगा। मैं आपको इतनी बार बोला है कि आपसे कभी भी कोई पैसे की डिमांड करता है बिल्कुल नहीं देना है आपको। दोस्तों अब आया एप्ली, अब आपको करना क्या है। देखिए दो मेल तो आपके पास आ गए, इन दोनों को अलग-अलग भेजना है। देखिए सिंगल आप भेज देंगे, टू में रख के दोनों को भेज सकते हैं, बट अदर अलग-अलग भी आप भेज सकते हैं। आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले पर्सनल अपना जो इन्फॉर्मेशन है, अपना नाम लिखना है और याद रखिएगा कैपिटल लेटर में लिखना है। अपना colour passport size, passport size अपना फोटोग्राफ लगाना है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, आप कौन सी कैटेगरी से, एससी से है, एसटी से, अगर एससी एसटी से है तभी आप यहाँ टिक कर दीजिएगा, अदरवाइज नॉर्मल कैटेगरी से आप जनरल या ओबीसी से है तो मत टिक कीजिएगा। मेल है फीमेल है, मदर टंग क्या है, मदर टंग आपकी हिंदी है इंग्लिश है, क्योंकि एक जगह क्या हुआ था कि, अ, क्रिकेट में, अ, अ, उसने लिखा कि मदर टंग क्या है तो उसने लिख दिया पिंक, तो doesn't mean not jokes apart, क्योंकि इन चीज़ों में रिस्क मत ले लीजिएगा। मदर टंग जो भी वो हो, हिंदी है आपकी, इंग्लिश है, कुछ जो, जो भी है। मैरिटल स्टेटस तो मैं आपको पर्सनली बोल रहा हूँ अनमैरिड ही लिखिएगा, अगर हो भी मैरिड तो। फ़ोन नंबर जो भी है आपका है, मोबाइल वन मोबाइल टू, अपनी फैमिली का दो नंबर जरूर दीजिएगा, समटाइम्स आपका मिलता है नहीं मिलता। ईमेल आईडी वो दीजिएगा जो हम जिस पे आप एक्टिवेट रहते हो। हाइट वगैरह अपनी मेंशन कर दीजिएगा। Qualification from top to bottom चलना है आपको। ऑर्गेनाइजेशन आपने अगर वर्क किया है, अगर आपने वर्क किया है तब आप, अ, कहाँ कहाँ, अ, वर्क किया है। अगर आप फ्रेशर हैं तो सब में एक लाइन लिख के फ्रेशर लिख दीजिएगा। डिक्लेरेशन नीचे साइन कर दीजिएगा। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब मैं एक बार आपको मेल भी करके दिखा देता हूँ कि मेल में आपको क्या-क्या लिखना है जिससे आपका सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाए। तो चलिए मैं चलते हैं मेल सेक्शन में एक बार।
तो दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको करना है, सबसे पहले तो ये फ्रॉम पे से दिमाग हटा दीजिए। ये फ्रॉम आपकी मेल आईडी होती है जिससे आपको आप मेल भेजते हैं। आपने जब भी वो प्रिंट आउट भर लिया होगा, जो आपने प्रिंट आउट अभी मैंने आपको बताया जहां नाम, नेम, नंबर पूरा अटैच कर लिया, उसके बाद ये वाला आपको लिखना है। अब ये लिखा हुआ ये है कवरिंग लेटर, इसको चाहे तो आप अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। कवरिंग लेटर मेरे Telegram Channel पे पोस्ट है, आप वहां से जाके जैसे ही आप स्क्रोल आप स्क्रोल डाउन करेंगे, जहां Telegram Channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वहां आपको Cover Letter मिल जाएगा। आप इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। इसके साथ आपको क्या करना है, जो आपने डॉक्यूमेंट भरा है, डॉक्यूमेंट को अटैच करके इसको सेंड कर देना है। किस पे, Ashwani dot Verma at Tata steel dot com और Shekhar dot Singh at Tata steel dot com. दोस्तों आपको दोनों ही, दोनों ही ये जो मेल आईडी है ये आपको उसी एडवर्टीजमेंट में मिल जाएगी। एडवर्टीजमेंट का जो है वो पूरा का पूरा एडवर्टीजमेंट का जो लिंक है वो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी आपके समझ में आ पाएगा। मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया था कि बहुत भाइयों को कन्फ्यूजन होती है, वो खाली दो पॉइंट देखते हैं और उसमें प्रॉब्लम हो जाती है। ऐसा रिस्क मत लीजिए क्योंकि जॉब बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये आपके लिए। और ध्यान रखिएगा कि आपको क्या लिखना है, please find attach the CV of self. CV का मतलब भी बायोडाटा होता है, इसको हिंदी करिकुलम, इसकी फुल फॉर्म होती है सीवी की, curriculum vitae of self. I had done, अगर आप कर चुके हैं और अगर आप परसुइंग है तो आप मतलब करने लग रहे हैं तो I have doing my BTech और डिप्लोमा जो भी आपने किया है, जिसके लिए वैकेंसी है डिप्लोमा वालों के लिए, फ्रॉम द ये नेम ऑफ द कॉलेज लिखना है। और 2019-20 जो जिस जब भी आप पास आउट हो, 17 हो 16 हो, जब भी आप पास आउट हो, if you have any vacancy in your recognised, recognised organisation please let me know. आपको ये पूरा Cover Letter, और अगर आप अपने हिसाब से मॉडिफाई इसको कर सकते हैं तो और कीजिए, ये बहुत अच्छी चांस है। और दूसरी बात ये दोस्तों कि आपको वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि एक दो वैकेंसी नहीं है, यहाँ कंपटीशन नहीं होना है, यहाँ अनलिमिटेड वैकेंसी निकल के आ रही है। हो सकता है कि वैकेंसी हज़ारों हो सकता है, दो हज़ारों हो सकता है, कितनी भी हो सकती है। इसलिए इसको जल्दी से जल्दी भैया और शेयर जरूर कीजिए, आपके साथ साथ किसी और का भी भला हो जाएगा। अगर ये आपके ग्रुप में शेयर हो गई किसी के, अरे दस आदमियों तक भी आपके थ्रू पहुँच गई वीडियो, तो दस आदमियों का एटलीस्ट कुछ ना हो लेकिन भला तो होगा। दोस्तों इसको जल्दी से जल्दी आप शेयर कर दीजिए, किसी का भला हो जाएगा, आपके साथ साथ उसका भी भला होगा। और ये याद रखिए और उम्मीद कीजिए, और ये मैं आपको बिल्कुल सच बता रहा हूँ, अगर आप शेयर वेयर करते हैं ना तो हमारे पास भी, अ, नोटिफिकेशंस आते हैं, तो मैं खुद भी चाहूँगा कि आपकी जॉब लगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।